दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे सामान्य अध्ययन का महत्वपूर्ण टॉपिक भारत में कृषिगत उत्पादन के आंकड़े, जिसमें आज हम भारत में विभिन्न फसलों के उत्पादन के टॉप थ्री राज्यों के बारे में जानेंगे। दोस्तों फसल और खनिज उत्पादन में अग्रणी राज्यों से संबंधित सभी परीक्षाओं में एक दो प्रश्न अवश्य ही पूछे जाते हैं, इसलिए इस खंड को तैयार करना बहुत जरूरी है। आज की वीडियो में हम भारत में कृषिगत उत्पादन के टॉप थ्री स्टेट्स के बारे में जानेंगे। आगे हम भारत में खनिज और वैश्विक कृषिगत और खनिज उत्पादन के बारे में भी पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। विभिन्न फसलों के उत्पादन में अग्रणी भारत के टॉप थ्री स्टेट्स। दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले हम बता दें कि इस वीडियो में हम जिन आंकड़ों को जानेंगे वे लेटेस्ट 2019-20 के उत्पादन के आंकड़ों पर आधारित हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित दोस्तों टॉप थ्री राज्यों के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहला दोस्तों खाद्यान्न उत्पादन में हम प्रमुख खाद्यान्न चावल के बारे में जानते हैं। देखिए चावल उत्पादन की बात करें तो चावल उत्पादन में टॉप पर पश्चिम बंगाल है, दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश और तीसरे स्थान पर पंजाब है। तो देखिए दोस्तों चावल उत्पादन में अग्रणी राज्य या सबसे महत्वपूर्ण या सबसे बड़ा उत्पादक राज्य हमारा पश्चिम बंगाल है, दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश और तीसरे स्थान पर चावल उत्पादन में पंजाब है। तो चावल उत्पादन के बारे में आप क्लियर हो गए कि चावल उत्पादन में वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश और पंजाब हैं। अब आइए देखते हैं दूसरे महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल गेहूं के बारे में। तो गेहूं का टॉप उत्पादक या गेहूं उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? ये है उत्तर प्रदेश। दोस्तों गेहूं उत्पादन में प्रथम स्थान पर उत्तर प्रदेश, दूसरे पर मध्य प्रदेश और तीसरे स्थान पर आपका पंजाब है। तो याद कर लीजिए गेहूं उत्पादन में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर, दूसरे पर मध्य प्रदेश और तीसरे पर पंजाब है। अब मक्का में दोस्तों मक्का उत्पादन में प्रथम स्थान पर हमारा कर्नाटक राज्य है, उसके बाद दूसरे पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर तेलंगाना है। तो देखिए मक्का जो है इस मक्का उत्पादन में पहले स्थान पर कर्नाटक, दूसरे पर मध्य प्रदेश और तीसरे पर तेलंगाना है। ज्वार उत्पादन की अगर जो बात करें दोस्तों, ज्वार उत्पादन 2018-19 के आंकड़ों पर आधारित है। ज्वार उत्पादन में कर्नाटक प्रथम स्थान पर, दूसरे पर महाराष्ट्र और तीसरे पर तमिलनाडु है। तो ज्वार उत्पादन पहले स्थान पर कर्नाटक, दूसरे पर महाराष्ट्र और तीसरे पर तमिलनाडु है।
बाजरा उत्पादन के आंकड़े दोस्तों ये भी 2018-19 पर हैं। बाजरा उत्पादन में पहले स्थान पर राजस्थान, दूसरे पर उत्तर प्रदेश और तीसरे स्थान पर हरियाणा है। तो देखिए हमने जो है ज्वार और बाजरा के उत्पादन के आंकड़े 2018-19 पर आधारित हैं, तो इसको हमने जान लिया। ज्वार उत्पादन में पहले स्थान पर कर्नाटक, दूसरे पर महाराष्ट्र, तीसरे पर तमिलनाडु। बाजरा उत्पादन में राजस्थान, उत्तर प्रदेश और हरियाणा है। इसके अलावा दोस्तों अगर जो कुल न्यूट्री या मोटे अनाजों की बात की जाए तो कुल न्यूट्री और मोटे अनाजों के उत्पादन में प्रथम स्थान पर राजस्थान, दूसरे पर कर्नाटक और तीसरे पर मध्य प्रदेश है। चना उत्पादन की बात करें अगर जो, तो चना उत्पादन में पहले पर राजस्थान, दूसरे पर महाराष्ट्र और तीसरे स्थान पर चना उत्पादन में मध्य प्रदेश है। तूर या अरहर, दोस्तों तूर या अरहर प्रमुख दलहनी फसल है। अगर जो दलहन की बात करें, अरहर की बात करें तो इसमें कर्नाटक प्रथम स्थान पर, महाराष्ट्र दूसरे और उत्तर प्रदेश हमारा तीसरे स्थान पर आता है। तो तूर या अरहर एक दलहनी फसल है। तूर के उत्पादन में कर्नाटक प्रथम, महाराष्ट्र द्वितीय और उत्तर प्रदेश तीसरे स्थान पर है। लेकिन कुल दालों की बात करें, कुल दालों में हमारा अरहर, मूंग, चना, मटर ये सभी आता है। तो कुल दाल के उत्पादन की बात करें तो राजस्थान प्रथम पर, महाराष्ट्र दूसरे स्थान पर और मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर आता है। अरहर के उत्पादन में ऐसे तो कर्नाटक पहले पर है, लेकिन अगर जो कुल दालों का लिया जाए, कुल दालों के हिसाब से, तो राजस्थान कुल दालों के उत्पादन में प्रथम, महाराष्ट्र दूसरे और मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर आता है। एक महत्वपूर्ण आंकड़ा दोस्तों कुल खाद्यान्नों की बात की जाए, कुल खाद्यान्नों में जो है सारी चीज़ें शामिल होती हैं, गेहूं, चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, मोटे अनाज, ये सारी चीज़ें कुल खाद्यान्नों के अंतर्गत शामिल हैं। कुल खाद्यान्नों की बात की जाए तो दोस्तों उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है, मध्य प्रदेश दूसरे और पंजाब तीसरे स्थान पर है। तो देखिए दोस्तों गेहूं उत्पादन में भी उत्तर प्रदेश प्रथम पर था, मध्य प्रदेश दूसरे पर और पंजाब तीसरे पर। तो ये आंकड़ा आप याद रखिएगा। कुल गेहूं उत्पादन के जो आंकड़े हैं यानी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और पंजाब, वही सेम आंकड़े कुल खाद्यान्न उत्पादन में हैं। कुल खाद्यान्न उत्पादन में भी उत्तर प्रदेश पहले, मध्य प्रदेश दूसरे और पंजाब आपका तीसरे स्थान पर आता है। अब आगे आइए देखते हैं दोस्तों तिलहनी फसलों के उत्पादन में। अभी तक हमने खाद्यान्न फसलों का उत्पादन देखा था, अब आइए तिलहन उत्पादन देख लेते हैं। तिलहन में सबसे पहले हम मूंगफली उत्पादन में देखेंगे।
मूंगफली उत्पादन में गुजरात प्रथम स्थान पर, राजस्थान दूसरे और तमिलनाडु आपका तीसरे स्थान पर है। तो देखिए, तिलहन में जो मूंगफली उत्पादन हमने देखा उसमें गुजरात, राजस्थान और तमिलनाडु हैं पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर। वहीं रेपसीड और सरसों उत्पादन की अगर जो बात करें, देखिए रेपसीड और सरसों उत्पादन में राजस्थान पहले स्थान पर, हरियाणा दूसरे और उत्तर प्रदेश आपका तीसरे स्थान पर। सोयाबीन उत्पादन में आप जानते ही हैं, सोयाबीन उत्पादन में मध्य प्रदेश पहले पर, महाराष्ट्र दूसरे पर और राजस्थान तीसरे पर है। दोस्तों सोयाबीन के बारे में कहा जाता है कि सोयाबीन दलहन और तिलहन दोनों के रूप में प्रयुक्त फसल है। तो कैसे है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। लेकिन यहाँ पे जो हम आंकड़े देख रहे हैं उसमें सोयाबीन में, सोयाबीन के उत्पादन में मध्य प्रदेश पहले स्थान पर, महाराष्ट्र दूसरे और राजस्थान तीसरे स्थान पर है। सूरजमुखी उत्पादन की बात करें तो सूरजमुखी उत्पादन में कर्नाटक हमारा पहले स्थान पर है, उड़ीसा दूसरे स्थान पर और बिहार तीसरे स्थान पर। लेकिन दोस्तों कुल तिलहन उत्पादन अगर जो हम देखें, कुल तिलहन उत्पादन में राजस्थान पहले पर है, गुजरात दूसरे पर और मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर है। और हमने कुल दालों के उत्पादन में भी देखा था दोस्तों, कुल दाल उत्पादन में भी राजस्थान प्रथम पर था, महाराष्ट्र द्वितीय और मध्य प्रदेश वहाँ तीसरे पर था। और कुल तिलहन उत्पादन की बात अगर जो करें तो कुल तिलहन उत्पादन में भी राजस्थान टॉप पे है, यानी दलहन और तिलहन उत्पादन, कुल तिलहन या कुल दलहन की बात करें तो उसमें राजस्थान टॉप पे है और गुजरात तिलहन उत्पादन में दूसरे, मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर है। नकदी फसलों की बात करें जो कैश क्रॉप है हमारे, उनकी बात करें अगर जो, तो इसमें आप देख सकते हैं गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर, महाराष्ट्र द्वितीय और कर्नाटक आपका तीसरे स्थान पर है। तो गन्ना उत्पादन में भी उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है। इसके पहले हमने देखा था कि गेहूं उत्पादन में भी दोस्तों उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर था। तो गन्ना उत्पादन, गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश प्रथम, महाराष्ट्र द्वितीय और कर्नाटक तीसरे स्थान पर है। जबकि कपास उत्पादन की दृष्टि से गुजरात प्रथम, तेलंगाना द्वितीय और महाराष्ट्र तीसरे स्थान पर है। तो कपास उत्पादन में गुजरात, तेलंगाना और महाराष्ट्र ये क्रम से एक, दो, तीन पर हैं। जूट और मेस्ता उत्पादन की बात करें तो जूट, सर्वाधिक जूट उत्पादन पश्चिम बंगाल में होता है, तो पश्चिम बंगाल प्रथम स्थान पर, बिहार आपका दूसरे और असम तीसरे स्थान पर है जूट और मेस्ता के उत्पादन में।
इसके अलावा अगर जो आलू उत्पादन, आलू भी प्रमुख कैश क्रॉप के अंतर्गत आता है दोस्तों, तो आलू उत्पादन की नकदी फसलों में आलू उत्पादन की बात करें, हज़ार मीट्रिक टन की बात करें अगर जो, तो उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर आता है। तो तीन चीज़ों में अभी तक हमने जो आंकड़े देखे उसमें उत्तर प्रदेश गेहूं, गन्ना और आलू के उत्पादन में यहाँ पर हमने, और कुल खाद्यान्न उत्पादन में, चार चीज़ों में उत्तर प्रदेश हमारा पहले स्थान पर है। इसके बाद दूसरे स्थान पर आलू उत्पादन में पश्चिम बंगाल और तीसरे स्थान पर बिहार आता है। तो आलू उत्पादन में दोस्तों, आलू उत्पादन में टॉप पर आपका उत्तर प्रदेश, दूसरे स्थान पर पश्चिम बंगाल और तीसरे पर बिहार है। अब आइए देखते हैं कुछ अन्य फसलों के उत्पादन को देख लेते हैं। प्याज, अगर जो प्याज उत्पादन की बात करें तो इसमें महाराष्ट्र टॉप पे है, आप जानते भी हैं। महाराष्ट्र पहले स्थान पर, मध्य प्रदेश दूसरे और कर्नाटक तीसरे स्थान पर है प्याज उत्पादन में। सुपारी, दोस्तों सुपारी उत्पादन में कर्नाटक प्रथम, केरल द्वितीय और असम तीसरे स्थान पर है। तो सबसे अधिक सुपारी कर्नाटक में उत्पादित होती है, दूसरे स्थान पर केरल पे और असम में। नारियल उत्पादन के आंकड़े अगर जो हम देखें तो नारियल केरल टॉप पर है, कर्नाटक दूसरे स्थान पर और तमिलनाडु तीसरे स्थान पर। काजू उत्पादन में कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, काजू उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है, तो ये है हमारा महाराष्ट्र, दूसरे स्थान पर आंध्र प्रदेश और तीसरे स्थान पर उड़ीसा है। तो देखिए दोस्तों, काजू उत्पादन में महाराष्ट्र प्रथम स्थान पर है। अगर जो हम कुल फलों के उत्पादन की बात करें दोस्तों, कुल फलों के उत्पादन में आंध्र प्रदेश प्रथम, महाराष्ट्र द्वितीय और उत्तर प्रदेश तृतीय स्थान पर आता है। और कुल सब्जियों में आप जानते हैं कुल सब्जी उत्पादन में पश्चिम बंगाल टॉप पर है और उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर है। तीसरे स्थान पर आपका मध्य प्रदेश आता है दोस्तों। तीसरे स्थान पर सब्जी उत्पादन में, कुल सब्जियों के उत्पादन में मध्य प्रदेश आता है। लेकिन यहाँ पर देखिए दोस्तों, मसाला उत्पादन 2018-19 के आंकड़े ये हैं। 2018-19 के आंकड़ों के अनुसार मसाला उत्पादन में मध्य प्रदेश हमारा टॉप पर चला गया, राजस्थान दूसरे पर और गुजरात तीसरे पर है। कई वर्षों से इधर गुजरात टॉप पर चल रहा था, लेकिन यहाँ पर देखिए 2018-19 के आंकड़ों में बदलाव हुआ है। मध्य प्रदेश पहले स्थान पर, राजस्थान दूसरे और गुजरात आपका तीसरे स्थान पर है। तो ये आंकड़े बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, आप देख लीजिएगा। मसाला उत्पादन में मध्य प्रदेश टॉप पर है, राजस्थान दूसरे और गुजरात तीसरे पर है।
इसके अलावा काजू उत्पादन आपने देख लिया, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा। दोस्तों नारियल उत्पादन में केरल प्रथम, तमिलनाडु द्वितीय और कर्नाटक तीसरे स्थान पर है। प्याज उत्पादन के आंकड़े, ये जो आंकड़े हम देख रहे हैं ये 2018-19 से संबंधित आंकड़े हैं, जिसमें दोस्तों महाराष्ट्र प्रथम स्थान पर, मध्य प्रदेश दूसरे और कर्नाटक तीसरे स्थान पर है। और कुल आलू उत्पादन की अगर जो हम बात करें, हमने पहले भी देख लिया है व्यापारिक फसल या कैश क्रॉप में आलू उत्पादन, तो दोस्तों आलू उत्पादन में पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश, दूसरे पर पश्चिम बंगाल और तीसरे पर बिहार है। तो ये थे हमारे भारत में प्रमुख कृषिगत उत्पादन के आंकड़े, जिसमें हमने खाद्यान्न फसल, तिलहन फसल, नकदी फसल और जो सब्जियों के लिए प्याज, आलू, इन सब के उत्पादन के आंकड़े देखे। दोस्तों आप इन आंकड़ों को तैयार कर लीजिएगा। एक बार फिर से हम कुछ महत्वपूर्ण फसलों को रिवाइज कर रहे हैं उत्पादन में। दोस्तों चावल उत्पादन में प्रथम स्थान पर पश्चिम बंगाल है और उत्तर प्रदेश दूसरे पर है चावल उत्पादन में। गेहूं उत्पादन में उत्तर प्रदेश पहले पर, मध्य प्रदेश दूसरे पर है। मक्का उत्पादन में कर्नाटक प्रथम स्थान पर है। चना उत्पादन में राजस्थान, अरहर उत्पादन में कर्नाटक, लेकिन कुल दालों के उत्पादन में प्रथम स्थान राजस्थान का है और कुल खाद्यान्न उत्पादन में दोस्तों उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है। तिलहनी फसलों की बात की जाए तो मूंगफली उत्पादन में पहले स्थान पर गुजरात, रेपसीड और सरसों उत्पादन में पहले स्थान पर राजस्थान, सोयाबीन उत्पादन में अग्रणी राज्य मध्य प्रदेश है, सूरजमुखी उत्पादन सर्वाधिक कर्नाटक में होता है और कुल तिलहन उत्पादन में राजस्थान पहले नंबर पर है। नकदी फसलों की बात करें तो गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर, कपास उत्पादन में गुजरात पहले स्थान पर, जूट और मेस्ता उत्पादन में पश्चिम बंगाल पहले स्थान पर है। दोस्तों आलू उत्पादन तो सर्वाधिक आलू उत्पादक राज्य हमारा उत्तर प्रदेश है और इसी प्रकार प्याज उत्पादन में महाराष्ट्र पहले स्थान पर, सुपारी उत्पादन में कर्नाटक, नारियल का उत्पादन केरल में सर्वा-, सर्वाधिक होता है और काजू का अग्रणी उत्पादक राज्य हमारा महाराष्ट्र है। कुल फलों में आंध्र प्रदेश पहले स्थान पर है और कुल सब्जी उत्पादन में पश्चिम बंगाल पहले स्थान पर है। तो दोस्तों ये थे आज के प्रमुख कृषिगत आंकड़े और इसमें भारत के टॉप थ्री स्टेट के बारे में हमने जाना। एक प्रश्न आपके लिए यहाँ से है, यहाँ से एक प्रश्न है यूपी स्पेशल आंकड़ों के संबंध में कि उत्तर प्रदेश किन फसलों के या किन कैश क्रॉप के उत्पादन में प्रथम स्थान पर है। तो आपको बताना है, आपके लिए ये प्रश्न है, कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश किन फसलों के उत्पादन में प्रथम स्थान पर और किन फसलों के उत्पादन पर दूसरे स्थान पर आता है। आप इस वीडियो के आधार पर इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। दोस्तों सही उत्तर जो देने वाले अभ्यर्थी हैं उनका नाम हम अगले अपने अगले वीडियो में प्रकाशित करेंगे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।